क्लास 11 चैप्टर नंबर 19 है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन आर्डे सर्मक एक्सरसाइज 19.1 हम स्टार्ट करें से पहले हम टॉपिक कर लेते हैं एक्सरसाइज 19.1 का तो मेरा पहला टॉपिक आता है सिक्वेंस सिक्वेंस क्या होता है तो मैंना इसकी दो डेफिनिसन लिख वाओ देख पहला की इट इस एन आरेजमेंग क्या है इन सम लोजिकल पैटर्न इच इन अरेज्मेंट अफ नंबर्स इन सम लोजिकल पैटर्न हम इग्जाम्पल लेतने इग्जाम्पल से क्लियर होगा ठीक है तो किसी को भी हम सिक्वेंस कब कहेंगे इसे कोई भी यहां पर क्या हो रहा है इसको सिक्वेंस बोल देंगे हमने इसको अरेंज कर दिया इन सारे नंबर्स तो क्या हम इसको सिक्वेंस बोल देंगे इसको सिक्वेंस नहीं बोल पाएंगे क्यों नहीं बोल पाएंगे क्योंकि लॉजिकल पैटर्न होना चाहिए वैसे सेट अफ नंबर्स जो किसी रूल को फॉलो करें जैसे आप देखो ऐसा हम इसको ऐसे इस एंगल ब्रैकेट से देनोट करता और बीच में हम नंबर सेखते हैं जैसे वन वन बाई टू वन बाई थर तक हैसे वन बाई पॉर फॉर फॉर ऑन इस तरह से ठीक हैं थो यह सीक्वेंस है क्यों से है क्योंकि आप देखो यह रूल को फॉलो कहलगा है यह वन अपॉन एंड टाइप का है यहां पर आइन जो है नियुक्ष्य नंबर से होता है ठीक है अप आप एन को एपर एंड को 3 करो यह आएगा 4 करो यह आए ठीक है एक तो डेफिनेशन ही हो गई दूसरी भी डेफिनेशन में यहां पर ही लिखवाना चाहूंगा क्योंकि दोनों डेफिनेशन से चीज़े और किलियर हो गएंगे तो दूसरा डेफिनेशन होता है जो सीक्वेंस है वो एक फंक्शन होता ह a function f natural number to real number is called sequence मल्दब एक function आप देखो आपको पता है यह क्या होता है यह होता है डोमेन और यह होता है यह पिर हम range भी बोलते हैं तो आप देखो वैसा function जिसका domain natural number हो और हम हमें क्या मिले range मतलब को domain real number हो मतलब अगर हम natural number replace करें तो जो answer आएगा वो क्या आना चाहिए एक real number आना चाहिए ठीक है अगर हमने एक natural number replace करें तो एक real number आये तो उसे हम एक sequence करते हैं तो जिससे आप देखो आप मालों कि हमारे पास यह कोई function है f n यह कोई function आप देखो 1 replace करो 1 आया हमें natural number replace करना है I hope आपको idea लग रहा हुआ कि हमने natural number replace करना है, ठेक है, फिर आपने 2 replace कर रहा, 1 by 2 आया, 1 by 3 आया, 1 by 4 आया, ठेक है, आपने 3 replace किया, 1 by 3 आया, 4 replace किया, 1 by 4 आया, और so on, ठेक है, इसी थरा से आप nw replace करते हैं, तो हो हैण आप आयन आत है, और आपको हमेशा यह ध्यान में रख तर्म जो टर्म सिक डर्म स्कोंए एंफिनित्टी होता है अगरने बोला यह वन वनना की स्कॉंस वन एटा में फॉर तर्छ यह स्केज आगरने ऐसा लिख यहिए नहीं है by कि मैं कि स्रक्ष में धर धिये ँद सेंगे रखने होतें हैं किसी भी चीज ऐसा कोई पैटर्ण ऐसा कोई चीज रहे तो हम मदब कोई भी नंबर का रेजमेंट रहे तो हम उसे सीक्वेंस कप कह सकते हैं जब वो किसी एक रूल को माने और दूसरा क्या कि वो जो है वो इनफाइनाइट तक गया है ठीक है और हम इसको कैसे डिनोट करते हैं मतलब इसका नोटेशन क्या होता है तो यह आप जो सीक्वेंस है इसको मैं ऐसा लिख सकते हैं अब आप देखो यहाँ पर एन क्या है तो एन आपका वन अपॉन एन है ठीक है यह फिर आप एक और एक्जामपल लो उससे भी ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा इससे तब को थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा होगा कर दों four þ टो five 맛있 सेवंटीर इनुजर टैटी सेवन ठीक है और сво vịं इससे क्या होता है वार इससी क्लिख सिपुझन को और नोता है ंसिक्वंस क्या होता है नंबर के एरेजमेंट होते हैं जो किसी एक पैर्टर्ण को फॉलो करना चाहिए और वह इन्फिंटी तक जाना चाहिए अब ऐसा नहीं कि बीच में ब्रेक हो जाए तो वह सिक्वंस नहीं होता ठीक है तो आप देखो, यह जो है, यह चेक कर आप क्या, यह सीक्मेंस है, तो आप देखो, 2 को आप क्या लिख सकते हो, 1 का स्क्वाइर प्लस 1 लिख सकते हो, 5 को क्या लिख सकते हो, 2 का स्क्वाइर प्लस 1 लिख सकते हो, 10 को क्या लिख सकते हो, 3 का स्क्वाइर प्लस 1 लिख सकते हो, 17 को क्या लिख सकते हो 4 का square plus 1 लिख सकते हो 26 को क्या लिख सकते हो 5 का square plus 1 लिख सकते हो आप देखो 5 का square 25 और 25 plus 1 26 37 को क्या लिख सकते है 6 का square plus 1 लिख सकते है तो आप देखो यहाँ पे ना कुछ pattern बन रहा है आप देखो plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 सबрос lure मैं तो प्लस वन और फिर क्या करें तो आप इसका कर रहे है इसका कर do एक और एक्मेंपल लेते हैं मतलब यह इस एस वाले पेटर में आप हर ए स्क्वेर करो और उसमें प्लस वन कर दो फिर एक और हम लेते हैं एक्जाम्पल जैसे यह तू थ्रे फाइब तू फाइव सेवन एलेवन थर्टेन और सो ठीक है अब सीक्वेंस को आप ऐसे भी बोल सकते हैं कि अगर जैसे आपको आपके पास दिया रहा है 1, 1 by 2, 2 by 3, 1 by 4 तो आप नेक्स्ट इलमेंक बता सकते हो ना क्या आएगा वह बता देगे 1 by 5 आएगा अच्छा इसके बाद नेक्स्ट इलमेंक क्या होगा आप देखो 26 था 27, 37 था अगर मैं इसके बाद बुलो किसके नेक्स्ट आले उलेमेंक क्या हो सकते हो कोई ayam a ten होगा अब इभेन था आए एक बार आप देखो एक बार दो सावजान ही नहीं आप कुछ कर यही मैं तरो कि नहीं सकते आंपर निक्स्ट एलिमेंट होने पड़ा ही से वह इधिक आहिन नहीं से क्या serious एक इंभ आप क्या क्या लिख सकते हैं 3 को लिख सकते हैं 2 फ्लस वन हॉटा है फाइब को क्या लिख पाएंगे फाइब को तो four फ्लस बंवन लिख पाएंगे ठोस ब aha ड़ाई यह तो पैटरन नीजिद सिख्वेंश नहीं है सच्वेंश क्यों है सिक्वेंश क्यों कि अड़को सब्स거든요 ही कर दिया sequence में मैंने बहुत सारे बाते बता दिया तो आप इसको दियान रखना ठीक है sequence में हमें नेक्स टर्म अगर हम बता पाते तो वह sequence होगा आप 13 के बाद हम बता सकते कि 17 होगा कैसे अब बता दियू भे 17 होगा आप खुद नोटिस करो ये कौन सा मैंने क्या बोला कि sequence arrangement होना चाहिए logical pattern में कि उसको कुछ pattern होना चाहिए अब जैसे यहां पर pattern दिख रहे होते हैं यह जो sequence था वह इस वाले pattern में था n square plus 1 यह वहला sequence है यह 1 upon n के pattern में था ठीक है अब यह वहला sequence है यह prime number का set है आप ऐसा भी समय सकते हैं यह prime numbers है अब देखो 2' 3' 7' 7' 7' 11' 13' 17' प्राइम है आप देखो यह prime है तो इसलिए आप अब बता सकते हैं 17 के बाद next prime क्या आता है 19 विल्कुल हम बता सकते हैं next element का है इसलिए sequence है और infinity तक भी जा रहा है तो आपको बस 2-3 बात याद रखनी है ठीक है sequence के case में कि sequence होता है वो arrangement होता है ठीक है पहली बात कि वो arrangement होता है numbers का लेकिन किसी भी logical order में ऐसा नहीं कि हम कहीं पर रुख जाएं उसके बाद हम next element निकाली बताई ना पाएं तो हम एसा नहीं उसको sequence हम नहीं बोलें वहां पे कि जहां पर नेक्स्ट एलिमेंट बता पाएं मतलब जैसे कुछ दूर तक दिया हो उसके बाद next element अगर हम से पूछा जाए तो हम बता सकते अब इस तरह से नहीं कि हम यहां पर गया है next element बताई नहीं पा रहें क्या है तो ऐगे पटस्यक आगे बढ़ते हैं आपरенить के टॉरे इस वह सिरीज कहどう आ vagrant को में अधुन सब्सक्राइब में नगरी वा सिरीज इसता सब्सक्राइब sum of elements of a sequence series is the sum of elements of a sequence मतलब sequence के elements का sum ही series कहलाता है मतलब series में जो हो प्लस आता है आप देखो sequence में प्लस नहीं आता है लेकिन series के case में प्लस आता है जैसे हम एक्जामपल लेते हैं जैसे आप देखो यह हमारे पास यह sequence है तो series की definition क्या बोलते series is the sum of the elements मतलब यह elements के sum यह जो series है वो sum होता elements of a sequence मतलब किसी भी sequence के sequence के elements का sum होता जैसे आप देखो example में first कि इन आप देखो यह sequence है ना तो इन सारे elements का जब आप sum कर दोगे ना तो यह series हो जाएगा जब आप इनके कॉमा के आप ऐसे समझो कि कॉमा के जगा हमने अगर प्लस लगा दिया ना तो यह series हो जाएगा अब देखो इन सारे sequence के elements से इनका हमने सम कर दिया यह क्या सीरीज इस तरह से आप इसका भी कर सकते हो अब देखो वन प्लस बाइटू प्लस बाइटू प्लस बाइट्री दिस वन अपान फॉर प्लस वन अपान फाइव सो आन यह भी infinity तक जाता है ठीक है थर्ड के इस वाले sequence का सम कर दो ठीक है नेक्स्ट टॉपिक है arithmetic progression क्या होता है पहले हम लिखते हम से बाद हम हम आपको समझाता हूं arithmetic progression arithmetic progression हमना इसको AP से denote करते है AP is a sequence is a sequence whose terms increase or decrease whose terms increases increase or decrease decrease by a fixed number by a fixed number this fixed number is called this fixed number is called common difference common difference किसी भी प्रोग्रेशन को arithmetic progression कब कहेंगे अब देखो पहले progression क्या होता प्रोग्रेशन का मतलब बढ़ना आगे की तरफ बढ़ना अगे बढ़ना सही रहता है तुसी तरफ से प्रोग्रेशन मतलब आगे बढ़ना ऑब्यस बात है ठीक है तो arithmetic हम किसी भी sequence को arithmetic progression क्या होता है एक sequence होता है ठीक है और sequence में क्या होता है increases or decreases वाई है fixed number इस चीज को हम समझते है मतलब किसी भी sequence को हम कब कहेंगे कि वह arithmetic progression में है तो हम इग्जामपल से समझते है इग्जामपल से हमें अच्छे से clear होगा आप देखो हम इग्जामपल ले रहे है से 258 11 14 अब देखो यह sequence है हमारे पास infinity तक जाना बिलकुल जा रहा है यह sequence को हम कब कहेंगे कि यह sequence AP में कब होगा जब हम second term का difference अब देखो यह first term होता है यह second term तो second term का difference first के साथ second term minus first term यह फिर यह से नहीं लिखते हैं आप ऐसा हम जो बस कि second term का difference first term के साथ third term का difference second term के साथ और जैसे आप first term का difference sorry second term का difference इसके साथ करो first term के साथ क्या हैगा 3 फिर third term का difference second के साथ 8 minus 5 क्या होगे है 3 5 minus 2 3 फिर fourth term का difference third term के साथ फिर fifth term का difference fourth term के साथ क्या रहा है 14 minus 11 3 आप देखरो और यह difference अगर सेम आ जाएं तो हम बोलेंगे यह जो सीक्वेंस है अगर कोई सेक्वेंस में सकेंड टर्म का difference first term के साथ थर्ड टर्म का difference फोर्ट टर्म का difference थर्ड टर्म के साथ एक मिनट एक मिनट मैंने गलत बोल दिया आ किसी भी सीक्वेंस में अगर सेकेंड टर्म का difference first term के साथ सेथ करन का difference हいます यह सारह प्ला जाएं इसने चाहरे में अब सारे की difference इस तरह से निकाले हो और अगर वह सेम आ जा तो वह जो सीक्वेंस हों का मोलेंगे वो अपी में है ठीक है आम देखो यह 1st term में तो 1st term को हम A1 से दिनोट करते हैं 2nd term है इसको A2 से डिनोट करते हैं यह 3rd term है A3 से यह 4th term है A4 से और यह 5th term है A5 से ठीक है तो A2-A1 equal A3-A2 इसी तरह से so on और इसी तरह से आप चलते जाओ और एन प्लस वन माइनस एन इक्वल किसी भी कॉंस्टेंट डी के बार इक्वल आ जाए तो हम जो यह बोलेंगे यह जो सीक्मेंस है वह एपी में वह यहां और यहां पर अब देखलों यहां पर बोला था कि एक फिक्ष्ड नंबर होना चाहिए अब ऐसा नहीं कि जैसे एक और एक्जामपल लेते हैं उससे क्लियर होगा अब बताओ क्या यह सीक्वेंस एक में है 1 3 7 9 11 चीक्क अब बताओ यह क्या सीक्वेंस एक यह तो एक में होने के लिए क्या होना चाहिए कि सकेंड टर्म का डिफ्रेंस फर्स्ट टर्म के साथ थर्ड टर्म का डिफ्रेंस सकेंड टर्म के साथ अब आप इनका डिफ्रेंस करो इन दोनों का डिफ्रेंस 3-1, 2 फिर इसी तरह से इन दोनों का डिफ्रेंस 7-3, 4 फिर इसका इन दोनों का डिफ्रेंस 9-7, 2 पिर इंदों नों का difference 11-92 अब देखनों इनका difference सेम नहीं आए बीच में 4 आ गया तो बीच में 4 आ गया तो क्या होगा यह जो sequence जोगा वो अपी में नहीं होगा मादब्स सकेंड टर्म का डिफ्रेंज फर्स्ट टर्म के साथ जो कि मैंने यहां पर लिखा एटू माइनस एवन थर्ड टर्म का डिफ्रेंज सकेंड टर्म के साथ फोर्थ टर्म का डिफ्रेंज थर्ड टर्म के साथ फिफ्ट टर्म का डिफ्रेंज फोर्थ टर्म के साथ और सो ओन सारा घर सारे करें वह सेम आजा है तो बोलेंगे वह सीक्मेंस है वह एपी में और आप देखो डिफरेंश करने पर जब सेम आ जाए ना तो जो डिफरेंश करके हम जो ला रहे थे जिसे में आप डिफरेंश किया है 3 3 3 3 तो इस 3 को बोलेंगे Common Difference यह difference कर रहे हैं और सबका common है तो इसलिए हो गया common absent मैंने अपने बनाया ऐसा नहीं होता है ठीक है मैंने अपनेim से बने के लिए लिए निआ दिया लेकिन अब भाण थ्यान रखना कि हम difference नहीं है सेम आ रहा है तो अब जरूरी नहीं कि हम difference करें और हमेसा positive आए हम इस example को भी लेते हैं 20 16 12 8 4 0-4 अब देखो क्या यह sequence AP में है तो इस term का difference इसके साथ मतब इन दोनों का difference क्या होगा 16-20-4 अब ध्यान बस यह रखना कि इस term का difference इससे पिछले वाले time से हैं जैसे हम यहाँ पर difference लेंगे जैसे इन दोनों का difference क्या है तो इस term को इस term ठीक है 12-16-4 अब यहाँ पर आप आप आजाओ अब इन दोनों का difference कैसे लेते हैं तो 8-12-4 फिर इन दोनों का difference 4-8-4 अब देखो सारा का difference सेम आ रहा है तो यह हो गया एपी में ठीक है वाइभा आपको आइडिया लगाओ कि हम एपी में कैसे चेक करते हैं एपी में होने के लिए क्या होना चाहिए कि सकेंड टैर्म का difference फर्स्ट के साथ ठीक है इक्वल इसी तरह से थर्ड का सकेंड के साथ और इस वान इक्वल होना चाहिए ठीक है हम कॉमन डिफ्रेंस को किस से दिनोट करते हैं तो हम कॉमन डिफ्रेंस को डी से दिनोट करते हैं यह जो sequence है ना यह तो sequence है इसका कॉमन डिफ्रेंस क्या होगा तो इसका कॉमन डिफ्रेंस 3 हो जाएगा और कॉमन डिफ्रेंस कैसे निकालते है सकेंड टर्म माइनस फर्स्ट ठीक है और एपी में चेक करने अब देखो common difference और एपी में दुनों अलग अलग बात है अगर हमें बूला हुआ है कि यह यह जो sequence है वो एपी में है और हम बूला कि आप common difference निकालो तो क्या करेंगे second term को minus first term तो common difference आ जाएगा लेकिन अगर हमें बूला जाए कि आप चेक करो कि क्या यह sequence जो है वो एपी में है आप ऐसा मत करना कि first second term minus first term करना एक फिर third term minus second term और देखना कि दोनों से में आ गया तो वही पर मत आप छोड़ देना कि वह जो sequence है वो एपी में आप थोड़ा और दूर तक जाना ठीक है और हम first term को के से डिनोट करते हैं तो ए से डिनोट करते हैं first term हम ए से डिनोट करते हैं यहाँ पर हम A1 लेकिन A से डिनोट करते हैं generally और A क्या है 2 ठीक है तो मैं आप देखो कोई भी sequence AP में कब होता है कोई भी sequence को हम तब कहते हैं AP में होगा जब second term का difference first term के साथ third term का difference second term के साथ fourth term का difference third term मादब इसके पिछले वाले से difference हमेशा same आना चाहिए हम जो बूलेंगी वह sequence मादब इस term का difference से पिछले वाले टर्म के साथ क्या है 3 फिर इस term का difference इस term के इस term इस के पिछे वाले टर्म के साथ त कि यह थी पिछे वाले में कोईत पुर्सी निकालेंगे अब आप ऐसे भी समाह सकते हो आप देखो इस टर्म का डिफ्रेंस इससे पहले वाले टर्म है ही नहीं फिर इस टर्म का डिफ्रेंस इससे पिछले वाले तो 5-2 3 फिर इस टर्म का डिफ्रेंस इससे पिछले वाले से क्या 3 है फिर इस टर्म का डिफ्रेंस इसके पीछले वाले से 11-8 that is 3 फिर इस टर्म का डिफ्रेंस इसके पीछले वाले से 14 का डिफ्रेंस इसके पीछे क्या 11 3 है ठीक है तो अगर और यह सारे डिफ्रेंसे आप इस तरह से निकालो और एकवल आ जा तो एपी में होता है ठीक है exercise 19.1 का question number 1 है if nth term nth term an of a sequence is given by हमें an दे रख है write down its first five terms हमें इस sequence के first five terms निकालना है मतलब हमको a1 निकालना है फर्स्ट टर्म को हम a1 से denote करते है a2 a3 a4 और a5 फर्स्ट five terms होगा ठीक है अब आप compare करो an आपको यह जिस दे रखा an आपको दे रखा n square minus n plus 1 यहाँ पर one replace करो आपको a1 निकालना तो आप compare करो न के जगा आपको क्या replace करना one replace करना तो one replace करो one का square minus 1 plus 1 यह और यह आपको a2 निकालना तो आप n के जगा 2 replace कर दो 2 का square minus 2 plus 1 2 का square 4 minus 2 plus 1 minus 1 4 minus 1 3 second time 3rd आ गया 3 आ गया फिर a3 निकालना तो आप n के जगा 3 replace कर दो 3 का square minus 3 plus 1 आप देखो n देर रखा आपसको first मादब first five times पूचा मादब a1 a2 यह तो question में कुछ भी नहीं है ठीक है 9 के square 3 minus 3 plus 1 minus 2 9 minus 2 7 a4 निकालना आप n के जगा 4 replace कर दो 4 का square minus 4 plus 1 4 का square 16 minus 3 हो जाएगा 13 और a5 आपको a5 निकालना तो आप n के जगा 5 replace कर दो 5 का square minus 5 plus 1 25 minus 4 21 हो गया चार फर्स्ट पाइब निकालना थे हमें सीक्वेंस के हमने निकाल दिया ठीक है फर्स्ट निकालना तो n को आप 1 replace करो second term निकालना 2 replace करो 100 term निकालना n के जगा 100 replace करो हो जाएगा ठीक है a sequence is defined by this हमें यहां फिर से दे रहा है so that the first three terms of the sequence are 0 हमें यह दिखाना कि first three terms जो है sequence के वो जो होगा हमारे पास 0 होंगे और all other जो है वो positive होगा ठीक है अब दिखाओ first three terms 0 है मतलब a1 a2 a3 हमें दिखाना है कि यह सारे 0 के एक बलना है तो a1 निकालो आप n के जगा 1 replace करो 1-6 n के जगा 1 replace किया 1 का cube 1 1 का square 1 11 into 1 11 minus 6 क्या हो जागा 1 plus 11 12 और minus 6 minus 6 minus 12 तो 12 minus 12 0 a2 n के जगा 2 8 का cube sorry 2 का cube 8 फिर 2 का square 4 फिर 2 minus 6 क्या बनेगा 8 minus 6 into 4 24 11 into 22 minus 6 यह जिरो हो जाएगा अब दिखलो minus 24 minus 6 minus 30 और 8 plus 22 30 30 minus 30 0 फिर a3 आप n के जगा 3 तो 3 का cube 27 27 minus 3 का square 9 11 into 3 minus 6 27 minus यह हो गया 54 plus 33 minus 6 अब देखो minus 54 minus 6 minus 60 और 27 plus 33 60 हो गया तो फिर्स्ट पार्ट प्रूफ हो गया कि सारा टर्म 0 के एक बल है और हम यह दिखाना है अब बाकि जितने भी टर्म से वह पॉजिटिव हैं अब आप a4 निकालो एक बार तो n के जगा 4 4 का cube 64 फिर 4 का square 16 plus 11 into 4 minus 6 क्या हो जाएगा 64 minus 6 into 16 96 44 minus 6 यह हो गया हमारा कितना है अब देखो 64 plus 44 108 और यह हो जाएगा क्या 102 तो 108 minus 102 यह हो गया 6 ठीक है तो आप दिखरो that is a3 से बड़ा है a4 a3 से बड़ा है a4 मतलब an minus 1 से बड़ा है an ठीक है मतलब a3 से बड़ा है a4 या फिर हम equal भी लगाते कोई दिकत नहीं है equal भी आना a1 जो है a1 जो है वो a2 से बराबर है फिर a2 जो है वो a3 से बराबर है equal है और a3 जो है वो भी greater than equal है a4 वो भी less than equal है a4 के मतलब यह कुछ increasing order में है अब देखरों यह sequence increasing order में increasing कहने का मतलब यह बड़ रहा ठीक है तो अब बात है यह तो 0 है और यह तो 6 आचुआ और और बड़ा तो 6 के हम आगे जाएंगे तो क्या negative मिलेगा नहीं भी है कभी negative नहीं मिलेगा तो प्रूफ हो गया अब हो आपको समझ आया होगा मैंने क्या कहा मैं कह रहा हूं कि यह जो sequence है वो increasing order में है मतल nueva यह ऐसे बढ़ रहा है ठीक है increasing order आप ऐसे समझों कि बढ़ रहा है increase कर रहा वह पितör से जीरो के दूर जा रहा है से आप डेख लो यह number लाइन से छेवा है फिर आया 7 और इधर ही बढ़ रहा है icreasing order बिए तो इधर आप जब भी जाओगे तो यह पो नेगट इंडिव मिलेगा यह ञेट ड नहीं मिलेगा अधर तो फिलेहे घीर नहीं कि यह बिंट सो कि आ गही जांण घूम्प धान है तो इसलिए पॉजबी और शार एकसे टीक सार मिलेगा and AP also find the common difference and write three more terms in each case तो हमको तीन टर्म एक्स्ट्रे लिखना है यहां जहां तक इन्होंने ब्रेक करके छोड़ा है अब जिसके बाद हमें तीन टर्म और एक्स्ट्रे लिखना है और हमें बताना है कि क्या यह सीक्वेंस अपी में है तो सीक्वेंस अपी में होने के लिए क्या होना चाहिए कि सकेंड टर्म का डिफ्रेंस फर्स्ट टर्म के साथ इन दोनों का डिफ्रेंस माइनस वन माइनस थ्री माइनस फोर फिर इन दोनों का डिफ्रेंस इस टर्म को इस टर्म के पीछे का डिफ्रेंस क्या होगा माइनस 5 माइनस ओफ माइनस 1 तो यह हो गया माइनस 5 यह माइनस 5 यह माइनस प्लस 1 यह हो गया माइनस 4 फिर इन दोनों का डिफ्रेंस second term का difference first term के साथ third term का difference second term के साथ minus 4 fourth term का difference third term के साथ ये भी minus 4 तो आप देखो सारा का difference same आ रहा है तो ये AP में तो है आप इसको चाहो तो है ऐसे लिक्स लोगते हो कि A2 minus A1 minus 4 आ रहा है A3 minus A2 ये भी minus 4 आ रहा है अगर आप इसे paper में लिखना तो आपको कुछ ऐसा लिखना पड़ेगा न और फिर A4 minus A3 ये भी minus 4 आ रहा है तो आप देखो ये AP में है क्योंकि इन दोनों का difference और फिर इन दोनों का difference इन दोनों का difference इक्वल है तो इसलिए AP में होंगे आपको क्या करना है कि इनका common difference भी बताना है तो common difference तो यहाँ पर common difference क्या है माइनस 4 है आप दिखलो difference हो माइनस 4 होगा और फिर write three more terms in each case और हमको तीन और तीन टर्म्स लिखना है तो मैं यहाँ पर तीन blank बना देता हूं ठीक है अब हम तीन टर्म्स कैसे लिखेंगे यह टर्म है लास्ट टर्म यह है आप इसमें common difference एड़ करो तो आ जागा यह टर्म माइनस 9 माइनस और माइनस 13 अब फिर इसमें आप माइनस 4 एड़ करो माइनस 17 फिर इसमें आप माइनस 4 करो माइनस 21 हो गया ठीक है नेक्सट अब यहां पर चेक करो कि क्या यह एपी में आ है तो आप क्या करो second term को माइनस करो first term अब देखो second term से first term को माइनस करते हो तो आप इन दोनों को माइनस करो 1 upon 4 minus of minus 1 क्या हो जाएगा 1 upon 4 ये minus और ये minus plus हो जाएगा LGM लेना ये 4 इधर ये 1 इधर तो 5 upon 4 आ जाएगा ठीक है फिर third term में second term को minus करो क्या बनेगा ये बनेगा 3 by 2 minus 1 by 4 तो आप यहाँ पर भी 2 से multiply करो उपर तो ये हो जाएगा 6 upon 4 minus 1 upon 4 6 minus 1 5 5 upon 4 ठीक है फिर आप third term में sorry fourth term में third term को minus करो 11 इसमें इसको minus करो 11 minus 4 11 upon 4 minus 3 by 2 क्या हो जाएगा 11 minus इसको 2 से multiply करो 6 और नीचे 4 हो जाएगा तो यह भी हो जाएगा 5 है आप देखो difference तो सारा का सेम आ गया इसलिए एपी में है आप लिख लिए ना वो चीज तो आप लिखी सकते हो तो यहाँ पर common difference क्या हो जाएगा डी जो difference आ रहा है वही तो common difference है अब देखो सब अब हमको next तीन element निकालने है ठीक है तो तीन element कैसे निकालेंगे लास्ट element कहां पर रुखा हुए 11 11 अपॉन 4 में अब इसमें 5 अपॉन 4 एड़ करो क्या बनेगा 5 अपॉन 4 आट निड़के यह जाएगा 15 up on 4 फिर 15 अपॉन 4 फिर आप 5 आप आप 4 यहाँ त्वेंटी अपॉन 4 में फिर admin लिखा है और फिर अब एड़ करो 5 अपॉन 4 इस तरह से फर्स्ट टर्मको माइनस करो, इंदोनो को माइनस करो इंदोनो को तो यह जाएगा?! 3 ुट يعDAcue माइनस रूट पियी आऊ झाएगा?! 2 ⁲ 2 पेर, फोर्थ तर्में 3 तर्मकोulous तो इंदोनो को coefficient करो 7 root 2 minus 5 root 2 ये भी होगे 2 root 2 तो आप देखो difference तो सारा same ही आ रहा है तो ये ap में है और common difference क्या है 2 root 2 ठीक है तो next three elements हमें लिखने हैं तो next three elements कैसे निका लेंगे तो कहां पर रुखा हुए 7 root 2 में अब 7 root 2 में आप इसको add कर दो तो 7 root 2 plus 2 root 2 9 root 2 फिर 9 root 2 में फिर 2 root 2 add करो 11 root 2 फिर 11 root 2 में अब फिर 2 root 2 add करो ये हो जागा 13 root 2 ठीक है तो ये होगे और common difference तो 2 root 2 थे फिर next हमें इसको देखना है कि क्या ये ap में है तो आप क्या करो second term में first term को minus करो 7 minus 9 minus 2 फिर third term में second term को minus करो 5 minus 7 5 minus 7 minus 2 फिर fourth term में third term को minus करो 3 minus 5 minus 3 minus 5 minus 2 तो आप देखरो difference फिर से से मार है तो d equal to minus 2 इस डिफरेंस से मार है इसलिए पी में है अब next 3 elements लिखने हैं क्या करो last कहां पर रूखा है 3 इसमें ये चीज़ एड कर दो आप first term लो और उसमें d add करते जाए आपको next term मिलते जाएगा तो यहां पर तो हम पहुंचे गए आप इसमें d add करो तो d minus 2 1 फिर इसमें फिर से इसको add करो तो 1 minus 2 minus 1 फिर minus 1 में minus 2 add करो minus 3 हो गया ठेक है इस तरह से करना होता मैं तो आप देखो एक बाद इसको करो